हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कक्षा दसवीं गणित की प्रश्नावली आठ दशमलव चार। तो आइए प्रश्न संख्या एक से शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, त्रिकोणमितीय अनुपातों साइन ए, सिकेंट ए और टेंजेंट ए को कोट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। इस प्रश्न में बच्चों हमें साइन ए, सिकेंट ए और टेंजेंट ए को बदलना है कोट ए के अंदर। साइन ए को लेके चलेंगे, सिकेंट ए को लेके चलेंगे और टेंजेंट ए को, और उसको हम बदल देंगे कोट ए के रूप में। इस प्रश्न को करने से पहले कुछ सूत्र और कुछ संबंध हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले जो सूत्र है जो इस प्रश्नावली में प्रयोग होगा, साइन स्क्वायर ए जमा कोस स्क्वायर ए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है ये, बराबर होता है एक के। पहला सूत्र है ये। यहाँ पर ए कोई भी कोण है, ए हो सकता है, बी हो सकता है, थीटा हो सकता है। साइन स्क्वायर थीटा जमा कोस स्क्वायर थीटा भी क्या होगा, एक। जो कोण है ये बदल सकता है, यहाँ पर ए आ सकता है, थीटा आ सकता है, बी आ सकता है। दूसरा सूत्र है एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर सिकेंट स्क्वायर ए। तीसरा सूत्र है एक जमा कोट स्क्वायर ए बराबर कोसिकेंट स्क्वायर ए। ये तीन बड़े इंपॉर्टेंट सूत्र हैं, इनको आपको याद रखना पड़ेगा। इनका प्रयोग हम प्रश्नावली के अंदर करेंगे। इन सूत्र से कई और सूत्र भी बन सकते हैं। साइन स्क्वायर ए को कह सकते हैं एक माइनस कोस स्क्वायर ए, या यहाँ से कोस स्क्वायर ए बराबर हो जाएगा एक घटा साइन स्क्वायर ए। दूसरा है एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर सिकेंट स्क्वायर ए, तो इसको यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं कि सिकेंट स्क्वायर ए घटा टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर एक। तीसरा सूत्र है एक जमा कोट स्क्वायर ए बराबर कोसिकेंट स्क्वायर ए, तो यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं कि cosecant square A minus cot square A बराबर एक। अब थोड़ा संबंधों के बारे में जान लेते हैं कि साइन में और कोसिकेंट में क्या संबंध है। साइन ए बराबर होता है एक बटे कोसिकेंट ए, या साइन थीटा बराबर एक बटे कोसिकेंट थीटा। इसी प्रकार कोस ए और सिकेंट ए में क्या संबंध है, कोस ए बराबर होगा एक बटा सिकेंट ए।
इसी प्रकार टेंजेंट ए और कोट ए में क्या संबंध है? टेंजेंट ए बराबर एक बटा कोट ए। साइन ए और कोसिकेंट ए एक दूसरे के विपरीत होते हैं। इसी प्रकार कोस ए और सिकेंट ए भी एक दूसरे के विपरीत, इसी प्रकार टेंजेंट और कोट ए। यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं कि कोसिकेंट ए बराबर एक बटा साइन ए। तो आपने इनको याद रखना है, इनका प्रयोग हम प्रश्नावली 8.4 में करेंगे। अब प्रश्न संख्या 1 को शुरू करते हैं। बच्चों, हमें साइन ए को कोट ए के रूप में बदलना है। साइन ए बराबर होता है एक बटा कोसिकेंट ए। ये संबंध अभी हमने किया था कि साइन ए बराबर होता है एक बटा कोसिकेंट ए। साइन और कोसिकेंट एक दूसरे के विपरीत होते हैं। तो हमने साइन ए को लिख लिया एक बटा कोसिकेंट ए, एक बटे। अब देखिए यहाँ से कोसिकेंट और कोट में क्या संबंध है, कोसिकेंट और कोट में क्या संबंध है। सूत्र नंबर 3 से देखिए, कोसिकेंट स्क्वायर ए बराबर होता है एक जमा कोट स्क्वायर ए। तो यहाँ से हम कोसिकेंट ए को लिख सकते हैं एक जमा कोट स्क्वायर ए का वर्गमूल, क्योंकि एक जमा कोट स्क्वायर ए बराबर है कोसिकेंट स्क्वायर ए। तो कोसिकेंट ए क्या हो जाएगा, दोनों तरफ वर्गमूल करने पर, तो कोसिकेंट ए बराबर एक जमा कोट स्क्वायर ए। तो मैं कोसिकेंट ए की जगह लिख देता हूँ एक जमा कोट स्क्वायर ए वर्गमूल। अब हमने साइन को बदल दिया किसमें, कोट की फॉर्म में, तो यही हमें इसके अंदर करना था। दूसरा पार्ट करते हैं सिकेंट ए। सिकेंट ए को भी हमें कोट की फॉर्म में लेके आना है। अब सिकेंट को हम लिख सकते हैं इस सूत्र से, यहाँ पर देखिए सिकेंट स्क्वायर ए बराबर है एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए। तो यहाँ से हमारे पास सिकेंट ए क्या हो जाएगा, सिकेंट ए हो जाएगा एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए का वर्गमूल। इसको हम लिख सकते हैं एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए वर्गमूल, क्योंकि पहले हम सिकेंट को बदलेंगे टेंजेंट में और टेंजेंट को फिर बदलेंगे कोट में। सीधा हम सिकेंट को कोट में नहीं बदल सकते। तो पहले हमने सिकेंट को बदल लिया टेंजेंट में, अब टेंजेंट से हम कोट में आराम से बदल सकते हैं।
यहाँ से देखिए एक जमा tangent square A, tangent square A को हम लिख सकते हैं एक बटा कोट स्क्वायर ए, क्योंकि टेंजेंट और कोट आपस में विपरीत होते हैं। इस सूत्र से टेंजेंट ए बराबर एक बटा कोट, तो टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर हो जाएगा एक बटा कोट स्क्वायर ए। थोड़ा सा इसको हल कर लेते हैं। कोट स्क्वायर ए लघुत्तम आ जाएगा, ऊपर हमारे पास आएगा कोट स्क्वायर ए जमा एक, तो सिकेंट ए हमारा हो गया एक जमा कोट स्क्वायर ए वर्गमूल बटे, अब यहाँ पर कोट स्क्वायर ए को हम वर्गमूल से बाहर लेके आएंगे तो स्क्वायर से वर्ग से वर्गमूल कट जाएगा कोट ए। अब हमें बदलना है टेंजेंट ए को कोट ए में, तो टेंजेंट ए को कोट ए में बदलना तो बहुत आसान है क्योंकि टेंजेंट और कोट एक दूसरे के विपरीत हैं। तो टेंजेंट ए को हम लिख सकते हैं एक बटा कोट ए। इन दोनों में सीधा सा संबंध है कि टेंजेंट और कोट एक दूसरे के विपरीत होते हैं। तो टेंजेंट ए को लिख दिया हमने कोट एक बटा कोट ए। तो ये हमारे तीनों पार्ट हो जाएंगे यहाँ से। तो बच्चों हमने सिर्फ इन सूत्रों का प्रयोग करना है, इनको ध्यान में रखना है, तीनों को कोट ए के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। प्रश्न संख्या दो है, कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सिकेंट ए के पदों में लिखिए। इस प्रश्न में बच्चों हमें जितने भी त्रिकोणमितीय अनुपात हैं उनको सिकेंट ए के रूप में लिखना है। त्रिकोणमितीय अनुपात हमारे पास हैं sine A, cos A, tangent A, cosecant A और कोट ए। उन सभी को सिकेंट ए के रूप में लिखना है। सबसे पहले हम लेते हैं साइन ए को। साइन ए को हम लिख सकते हैं साइन ए बटे कोस ए गुणा कोस ए, यानी हमने साइन ए को कोस ए से ऊपर नीचे क्या कर दिया, गुणा। अब sine A upon cos A क्या होता है, टेंजेंट ए गुणा में है कोस ए। कोस ए को हम यहाँ से लिख सकते हैं एक बटा सिकेंट ए, क्योंकि हमें सिकेंट के रूप में लेके आना है तो हमने कोस को बदल दिया सिकेंट में। अब हमें टेंजेंट ए को भी सिकेंट में बदलना है, तो टेंजेंट में और सिकेंट में एक संबंध है जो पीछे हमने सूत्र किया था। यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको टेंजेंट ए यहाँ से हमारे पास हो जाएगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक।
टेंजेंट स्क्वायर ए होगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक, लेकिन हमारे पास है टेंजेंट ए तो इसका हो जाएगा वर्गमूल। गुणा में है एक बटा सिकेंट ए, ये हमारे पास हो जाएगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक वर्गमूल बटे सिकेंट ए। तो हमने साइन ए को सिकेंट के रूप में व्यक्त कर दिया। कोस को लेते हैं, कोस ए को बदलना है सिकेंट में, तो कोस ए और सिकेंट में सीधा सा संबंध है कि कोस ए और सिकेंट ए एक दूसरे के विपरीत हैं, तो हम कोस ए को सीधा लिख सकते हैं एक बटा सिकेंट ए। अब हम करेंगे टेंजेंट को, टेंजेंट ए को बदलेंगे सिकेंट में। अब देखो यहाँ से टेंजेंट में और सिकेंट में संबंध है क्या, एक जमा टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर है सिकेंट स्क्वायर ए, तो यहाँ से हमारे पास टेंजेंट स्क्वायर ए हो जाएगा, लिख देता हूँ यहाँ पर ये सूत्र से टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर होगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक, और यहाँ से हमें चाहिए टेंजेंट ए, दोनों तरफ क्या कर देंगे वर्गमूल, वर्गमूल से ये वर्ग हट जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक का वर्गमूल। तो यहाँ पे लिख देंगे हम टेंजेंट ए को सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक वर्गमूल। तो हमने टेंजेंट को बदल दिया सिकेंट के रूप में। अब हम करेंगे कोसिकेंट को, कोसिकेंट ए को भी बदलेंगे सिकेंट के रूप में। अब देखिए कोसिकेंट ए क्या होता है, कोसिकेंट ए साइन ए का उल्टा है। साइन ए और कोसिकेंट ए एक दूसरे के विपरीत होते हैं, तो कोसिकेंट ए को हम लिख सकते हैं एक बटा साइन ए। अब ऊपर हमने साइन ए को बदल रखा पहले ही सिकेंट के रूप में, तो यहाँ पर लिख देंगे हम एक बटा साइन ए, और साइन ए को हमने ऊपर ही बदला है सिकेंट में यहाँ पर, तो साइन ए को हम सिकेंट ए के रूप में लिख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे आ जाएगा सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक वर्गमूल बटे सिकेंट ए। हमने क्या किया है, हमने साइन ए का जो मान था सिकेंट के रूप में उसको यहाँ पे रख दिया, नीचे सिकेंट है ऊपर चला जाएगा, सिकेंट ए बटे सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक का वर्गमूल, ये हो जाएगा कोसिकेंट ए भी सिकेंट ए के रूप में। अब बच गया हमारे पास कोट, कोट ए को बदलना है सिकेंट में। बच्चों कोट होता है टेंजेंट का उल्टा, कोट को लिख सकते हैं एक बटा टेंजेंट ए, और टेंजेंट को हमने अभी ऊपर बदला है सिकेंट में। टेंजेंट में और सिकेंट में संबंध है कि टेंजेंट स्क्वायर ए बराबर सिकेंट स्क्वायर ए माइनस एक। तो यहाँ से एक बटा टेंजेंट ए को हम ऊपर से लिख सकते हैं सिकेंट स्क्वायर ए घटा एक और इसका वर्गमूल। तो हमने कोट ए को बदल दिया सिकेंट ए के रूप में। तो इस प्रकार हम सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को बारी बारी से सिकेंट ए के रूप में आसानी से व्यक्त कर सकते हैं।